अब बेटा जो स्वर वर्ण, जो स्वर वर्ण आगे हमारे मतलब इसमें क्या होता है, किसी अन्य वर्ण की सहायता नहीं लेनी पड़ती है। स्वयं राजते इति स्वरा, अर्थात ये स्वतंत्र रूप से इनका उच्चारण किया जाता है, जैसे कि अ, आ, ई ई, उ उ, री री, ए, ऐ, ओ, औ, अंग, ये हमारे स्वर आगे जैसे कि, और संस्कृत में दो एक्स्ट्रा री और री। तो इनमें किसी अन्य वर्ण की सहायता नहीं होती है और स्वर हमारे तीन प्रकार के होते हैं। मूल स्वर, ये देखो, मूल स्वर जैसे अ, ई, उ और री, ये हमारे मूल है। दीर्घ स्वर, जब अ में अ मिला तो आ हो गया, ऐसे ही ई दीर्घ हो गया। और संधि स्वर, इसे हम मिश्रित स्वर भी कहते हैं। तो ए और उ को क्या बना? ए, अ और उ को ओ, ओ और अ को औ। तो ये बेटा इनको हम क्या कहेंगे कि रचना की दृष्टि से जब पूछा जाता है ना कई बार कि रचना की दृष्टि से स्वरों के भेद, तो रचना की दृष्टि से स्वरों के तीन भेद है। कौन कौन से? मूल स्वर, दीर्घ स्वर और मिश्रित स्वर। अच्छा, अब चलते हैं हम, और उच्चारण की दृष्टि से कितने भेद हैं? उच्चारण की दृष्टि से हमारे तीन भेद हैं। कौन कौन से? ह्रस्व, दीर्घ और प्लुत। अब देखिए जो ह्रस्व होता है इसमें क्या होता है, उच्चारण में थोड़ा सा समय लगता है, अ, कुछ ज्यादा समय नहीं लगा। और दीर्घ में क्या होता है, ह्रस्व की तुलना में दुगना समय लगता है, जैसे कि आ। और प्लुत में क्या होता है, ह्रस्व की तुलना में तिगुना समय। राम, जब दूर से हमने किसी को संबोधित करना है, हे राम, तो वहां पे हम प्लुत का प्रयोग करेंगे। और जो प्लुत का जो बेटा निशान होता है इसे हम मेंशन करते हैं देवनागरी के तीन की तरह, छोटा सा, आप सभी जानते हो, मैंने आप सभी को बताया भी हुआ है। तो ये आगे हमारे स्वर वर्ण, स्वर वर्ण। अब हम चलते हैं व्यंजन की ओर। व्यंजन, व्यंजन क्या होते हैं? जिनके उच्चारण में स्वरों की सहायता लेनी पड़ती है। जैसे कि हमारे पास कोई व्यंजन ले लिया मैंने, जैसे मैंने यहाँ पे लिख लिया क, ठीक है जी। अब क को जब मैं तोड़ूंगा, इसका वर्ण विच्छेद करूंगा तो क जमा अ, क तो हमारा क्या आ गया, व्यंजन आ गया, लेकिन अ इसमें क्या है, स्वर है। तो जिनमें स्वरों की सहायता लेनी पड़े, तो और इसमें देखो जो हमारे पच्चीस जो स्पर्श वर्ण आगे, ये ऐसे रखना आपने, कवर्ग, चवर्ग, टवर्ग, तवर्ग, पवर्ग, यानी कि क ख ग घ ङ च छ ज झ ञ ट ठ ड ढ ण त थ द ध न प फ ब भ म, ये सारे क्या आगे बेटा, ये वर्ग आगे, ये पच्चीस होते हैं। अब हम चलते हैं वर्ग को कहेंगे हम स्पर्श वर्ण। अब अंतस्थ वर्ण क्या हुए, ये बार बार पूछा जाता है। अंतस्थ वर्ण हुए य, र, ल, व, ऊष्म वर्ण, जिसमें थोड़ी सी गर्मी निकले होठों के माध्यम से, श, श, स, ह। अनुस्वार को हम डैश की तरह थोड़ा सीधा लिखते हैं और विसर्ग को हम क्या करते हैं, विसर्ग में हम क्या करते हैं, दो बिंदु लगाते हैं, दो बिंदु लगाते हैं। आप सभी जानते हो संस्कृत में विसर्ग बहुत ही महत्वपूर्ण होती है। और जो हमारा म और जो हमारा न आ गया, इसे हम क्या कहेंगे, म और न को इसे हम कहेंगे अनुनासिक। क्या कहेंगे, अनुनासिक कहेंगे, ठीक है। जो म और न जी हमारा ये आ गया, इसे हम कहेंगे अनु।